आपके मुख्यमंत्री तो रोज अपने को डिफेंड करते थे, मंत्री, गृह मंत्री, आप, आप तो कुछ नहीं बोलते थे। आपकी पार्टी, आपकी सरकार, आपके प्रवक्ता, आपके नेता और देशमुख साहब खुद ही अपने को डिफेंड करते थे कि मैं तो बीमार था और क्या था वगैरह वगैरह। तो आज उनके शब्द से नैतिक कारण से मैं इस्तीफा दे रहा हूं, ये बात निकली है। तो उद्धव ठाकरे जी, आपकी नैतिकता कहां है? क्या हम आपके नैतिकता के बारे में कुछ सुनेंगे? I think Mister Uddhav Thackeray has forfeited the moral authority to govern. माननीय मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी, मैं बहुत विनम्रता से कहूंगा कि शासन करने के नैतिक अधिकार से अब आप वंचित हो गए हैं, जिस तरह से आपकी सरकार चली है या चल रही है। पत्रकार मित्रों, लोकतंत्र का एक बहुत सीधा वसूल होता है, लोकतंत्र लोकलाज से चलता है। लोकतंत्र लोकलाज से चलता है। Democracy is run by the standards of probity, of propriety, which the people may appreciate. पंद्रह दिन के अंदर उनको अपनी प्रिलिमिनरी इंक्वायरी देनी है। आपको मालूम है कि CBI Delhi police establishment act के अंतर्गत एक पी करती है, फिर उसके बाद रेगुलर इंक्वायरी करती है, उस पर क्या चीजें आएंगी तो बाकी वो कोर्ट को बताएंगे। लेकिन हमें बिल्कुल लगता है कि यह मामला बहुत ही गंभीर है और दो प्रकार से उद्धव ठाकरे फंसी हुई है। एक सचिन वाजे प्रकरण, दूसरा उगाही प्रकरण। और सचिन वाजे के बारे में मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, लेकिन एक बात तो रिपीट करना है कि कोई असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर, जो पुलिस इंस्पेक्टर भी नहीं है, उसको इतने महत्वपूर्ण पद दिए गए, सारे क्राइम का इन्वेस्टिगेशन का हेड बनाया गया, जो दस बारह साल सस्पेंशन में था, शिवसेना का मेंबर बना और फिर उसको रीइंस्टेट किया गया। और रीइंस्टेट क्यों किया गया ये मैं चर्चा कर चुका हूं कि कोरोना में पुलिस अफसर्स की आवश्यकता है क्योंकि बहुत से पुलिस वाले बीमार हैं और असिस्टेंट इंस्पेक्टर सिर्फ यही रिस्टोर किए गए और बाकी चार पुलिस वाले रिस्टोर किए गए और उसके बाद की पूरी कहानी आपके सामने में है। तो अगर पूरे तार को जोड़ा जाए तो ये तार क्या दिखाते हैं? एक बड़े षड्यंत्र लूट का। If we link all these stories chain, it point to a conspiracy of loot in which Sachin Waze is the common factor. चाहे वो गाड़ी में रखने के बाद जिलेटिन हो या फिर बाकी हो। और आपको याद होगा कि मैंने एक बात आपको और कही थी, आज आपको फिर मैं स्मरण दिला रहा हूं। NIA act, in national investigative agency act के धारा 6 में इस बात का प्रावधान है, अगर कोई एक्सप्लोसिव मिलता है तो एनआईए उसको जांच करती है। और उसके सेक्शन 8 में इस बात का प्रावधान है कि अगर कोई कनेक्टेड केस उसमें आता है तो वो भी एनआईए को ही जांच के लिए दिया जाएगा। मुंबई पुलिस ये सचिन वाजे के प्रकरण को नहीं दे रही थी, जो बाकी वो कौन जो ओनर था उस गाड़ी का, स्कॉर्पियो का, जिसके हिरेन मनसुख, उसके, उसकी, उसके मृत्यु की जांच नहीं दे रही थी।
हिरेन मनसुख हिरेन
बाद में कोर्ट से मिला है। और लास्ट जो मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें खाली उन्होंने सचिन वाजे को दोषी बना करके मामले को क्लोज कर दिया। तो I am raising with you all these suspicious chain of circumstances, संदेहास्पद चेन ऑफ सर्कमस्टेंसेस को मैं आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूं। इस पूरे मामले के सारे षड्यंत्र की जांच होनी चाहिए। कौन किसको प्रश्रय दे रहा था, who was giving patronage to whom, who was shielding whom, who was encouraging whom, कौन किसको प्रश्रय दे रहा था, कौन किसको प्रोत्साहित कर रहा था और कौन किसको बचा रहा था। तो ये मामले बहुत गंभीर हैं, तो इसलिए पार्टी की ओर से हमें लगा कि हम इस बात को विस्तार से कहें। हम तो वेट कर रहे थे कि यहां पर हम देशमुख साहब का इस्तीफा मांगेंगे, लेकिन शायद हम लोग की प्रेस का कुछ असर होता है, भनक पड़ गई।
भनक पड़ गई, भनक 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 पड़ गई, भनक पड़ गई, भनक।
हाँ, लेकिन ये बात सिर्फ देशमुख तक की नहीं है, बहुत दूर की है, जो मैं बता चुका। मित्रों, ये अंतिम बातें थोड़ा मैंने व्यंग से कही थी, इसको आप <laughs> that's all from my side.
ठीक, चलिए देवेंद्र जी प्लीज।
पहले, पहले, पहले इस पर बात कर लें, और कोई सवाल इस पर?
नहीं,
अरे नहीं, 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 ऐसे, ऐसे, ऐसे नहीं, ऐसे। हाँ, और कोई सवाल नहीं?
Any questions on this topic?
आपने अनिल देशमुख का पूरा रेजिग्नेशन पढ़ा है जिसमें नैतिकता की।
उन्होंने दुहाई दी है और नैतिकता के नाते वो इस्तीफा देने के उन्होंने खुद ने ट्वीट करके और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी कहा।
जी मैंने बताया, तो मैं नैतिकता के मानक को थोड़ा ऊपर बढ़ा रहा हूं। जिस मुख्यमंत्री के अगुवाई में इतनी बड़ी-बड़ी घटनाएं हो रही हैं, उनका कोई नैतिक दायित्व तो बनता है कि नहीं, ये मैंने विषय कहा है।
Uh, sir, do you think that uh, it was a
One by one.
हम्म।
आप बोलो।
sir, do you think that it was a whitewash or sidetracking by Sharad Pawar ji when he said that it should be probed by uh, former police commissioner?